Africa कॉन्टिनेंट में हमने अब देखना है अपवाह तंत्र, मतलब महत्वपूर्ण नदियां जो Africa कॉन्टिनेंट में बहुत जरूरी हैं, और उसमें ऑब्वियसली जब भी Africa की बात हो और नील नदी की बात ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता है। तो सबसे बड़ी और सबसे महत्वपूर्ण नदी के रूप में अगर हम Africa कॉन्टिनेंट की बात करें तो वह है नील नदी। वैसे तो निकलती वह विक्टोरिया लेक, विक्टोरिया लेक से है, लेकिन जो नील नदी की मुख्य शाखा है वह सफेद नील है, सफेद नील है, और फिर नीली नील उससे जुड़ती है। ये खार्तूम जो शहर था जहां हमने चर्चा की थी, यहां पर दोनों मिलने के बाद वह भूमध्य सागर में मिलती है। तो न केवल वह Africa की सबसे लंबी नदी है बल्कि विश्व की सबसे लंबी नदी है। नील नदी संसार की सबसे लंबी, लंबाई कितनी? लगभग 7000 किलोमीटर, 6690 अप्रोक्सीमेटली हम अगर बात करें तो 7000 किलोमीटर लंबी है। यह भूमध्य रेखा प्रदेशों में युगांड, युगांडा है, युगांडा एवं बुरुंडी से निकलकर सूडान और मिस्र में बहती हुई भूमध्य सागर में गिरती है। मिस्र में इसका डेल्टा 25,000 वर्ग किलोमीटर पर फैला है। डेल्टा इस क्षेत्र भी कोई छोटा नहीं है, 25,000 वर्ग किलोमीटर का है। इसकी एक शाखा ब्लू नील टाना झील इथोपिया से, यहां पर टाना झील इथोपिया है, टाना झील से निकलती है। और जो श्वेत नली में खार्तूम, सूडान की जो राजधानी थी खार्तूम, वहां पर संगम बनाती है, जैसे कि भारत में संगम इलाहाबाद प्रयागराज में होता है। इसके तट पर मिस्र की राजधानी काहिरा, इसके तट पर मिस्र की राजधानी काहिरा अवस्थित है। तो हम ये कहेंगे कि विश्व की सबसे लंबी नहीं बल्कि Africa की सबसे लंबी नहीं बल्कि विश्व की सबसे लंबी नदी लगभग 7000 किलोमीटर युगांडा, बुरुंडी, सूडान, मिस्र से होकर बहेगी। 25,000 वर्ग किलोमीटर इसका डेल्टाई क्षेत्र है और इसकी एक शाखा इथोपिया से ब्लू नील के नाम से निकलती है। भले Hindi में नील नाम हम समझते ब्लू होगा, लेकिन वो जो नील नाम है वो ब्लू का नहीं है, वो ब्लू नील अलग है, व्हाइट नील अलग है। मिस्र को नील नदी का वरदान कहा जाता है क्योंकि मिस्र में आज जो भी माना जाता है सांस्कृतिक विकास हुआ है, मिस्र के विकास में बहुत बड़ा योगदान हम कहेंगे कि इसी का है। और यहीं पर आपको सुएज केनाल उसके जस्ट पड़ोस में मिलेगी, जहां से यूरोप वासी फिर सीधा हम कहेंगे कि भारत पहुंच पाए। तो अगर हम बात करें तो नील नदी के बारे में इतनी बातें याद रखिएगा। फिर दूसरी है कॉन्गो जायरे। कॉन्गो के बारे में सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि यह ऐसी नदी है जो विषुवत रेखा को दो बार काटती है, विषुवत रेखा को दो बार काटती है। कांगो को जायरे के नाम से भी रखते हैं और उसी के देश, उसी के नाम पर देश के नाम भी है।
जायरे Africa की दूसरी सबसे बड़ी नदी है, दूसरी सबसे बड़ी नदी है, लगभग 4700 किलोमीटर है। इसका अपवाह बेसिन नील नदी से भी बड़ा है। अपवाह बेसिन का मतलब हुआ कि इसकी जो चौड़ाई या इसकी अगर हम बात करें कि पानी के प्रवाह का क्षेत्र जो है वो नील नदी से बड़ा है। यह नदी अमेज़न के पश्चात विश्व की दूसरी सबसे अधिक जल प्रवाह नदी है। मतलब अमेज़न में सबसे ज्यादा जल मिलता है, उसके बाद कांगो में सबसे ज्यादा जल मिलता है। और यह कर्क रेखा को दो बार काटने वाला, सॉरी विषुवत रेखा को, विषुवत रेखा को दो बार काटने वाली नदी है। फिर उसके बाद हम कह सकते हैं कि इसकी सहायक नदियां कसाई और उबांगी हैं। कसाई और उबांगी इसकी दो सहायक नदियां हैं। यह नदी Africa उच्च भूमि से निकलकर अटलांटिक महासागर में समाहित हो जाती है। मतलब हम कहेंगे कि यहां से निकलते हुए अटलांटिक महासागर में, अटलांटिक महासागर में मिल जाती है। यह विषुवत रेखा को दो बार काटती हुई स्टेनली और लिविंग स्टोन जलप्रपातों का निर्माण करती है। न भी याद रखोगे सहायक नदियां तो चलेगा, जलप्रपात नहीं भी याद रखोगे तो चलेगा। यह नदी संसार में तेरह प्रतिशत विद्युत उत्पादन की क्षमता रखती है। तो यहां पर विद्युत उत्पादन की बहुत बड़ी क्षमता का यहां पर विकास है, बहुत ही संभावना है। फिर अगर हम बात करें तो ऑरेंज नदी जो हमने देखा था दक्षिण Africa में, दक्षिण Africa की सबसे लंबी नदी, दक्षिण Africa की सबसे लंबी नदी दक्षिण Africa देश की लेसोथो, इसका जो उद्गम स्थल है वो लेसोथो है। और लेसोथो से क्योंकि ड्रेकन्सबर्ग पर्वत मिलता है यहां पर, तो यहां से निकलती है लेसोथो ड्रेकन्सबर्ग पर्वत, समाप्ति अटलांटिक महासागर। यह दक्षिण Africa और नामीबिया के मध्य प्राकृतिक सीमा का निर्माण करती है। यह दक्षिण Africa और नामीबिया के मध्य, ये नामीबिया, ये दक्षिण Africa, यहां पर एक सीमा बनाती है। तो हम कहेंगे कि प्राकृतिक सीमा बनाती है दक्षिण Africa और नामीबिया के मध्य में। फिर है नाइजर नदी। नाइजर नदी अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं ये नाइजर नदी, ये नाइजर नदी है। Africa की तीसरी सबसे बड़ी नदी, मतलब पहली नील, दूसरी कांगो, उसके बाद नाइजर। नाइजर बेन्यू इसकी सहायक नदी है, ये जो बेन्यू है इसकी सहायक नदी है। गिनी की पहाड़ी से निकलकर गिनी की खाड़ी में गिरती है। प्रमुख बाँध कैजी हैं, तो गिनी की खाड़ी में गिरती है, गिनी की खाड़ी में गिरती है और गिनी की पहाड़ियों से निकलती है, गिनी की पहाड़ियों से निकलती है। तो नाइजर पहली, सबसे पहली हमने देखा था नील नदी, फिर उसके बाद कांगो, फिर ऑरेंज नदी जो दक्षिण Africa की सबसे लंबी नदी है, नामीबिया और दक्षिण Africa के बीच में सीमा रेखा बनाती है प्राकृतिक। नाइजर जो है वो Africa महाद्वीप की तीसरी सबसे बड़ी नदी है। बेन्यू, बेन्यू इसकी सहायक नदी है और गिनी की पहाड़ी से निकलकर गिनी की खाड़ी में गिरती है, मतलब अटलांटिक महासागर में गिरती है।
फिर है सेनेगल। ये जो सेनेगल आप देख सकते हैं, गिनी की पहाड़ी, सेनेगल गिनी की पहाड़ी, ये गिनी की पहाड़ी वाला क्षेत्र है जहां से सेनेगल भी निकल रही है, नाइजर भी निकल रही है। अटलांटिक महासागर में, अटलांटिक महासागर में मारितानिया के साथ प्राकृतिक सीमा का निर्माण करती है, मतलब मारितानिया के साथ इसका प्राकृतिक सीमांकन हो सकता है, बाउंड्री बनाती है एक तरीके से दो देशों के बीच में प्राकृतिक। न भी याद रखो तो इतना जरूर याद रखना, सेनेगल वहीं से निकलती है जहां से नाइजर नदी निकल रही है। फिर दक्षिण अफ्रीका में एक और नदी थी लिम्पोपो नदी, ट्रांसवेल क्षेत्र समाप्ति हिंद महासागर, मतलब लिम्पोपो यहां से निकलकर यहां पर जाएगी। दक्षिण अफ्रीका के साथ बोत्सवाना और जिम्बाब्वे की सीमा बनाती है, तो बोत्सवाना और जिम्बाब्वे के साथ सीमा बनाती है। लिम्पोपो नदी मकर रेखा को दो बार काटती है, कर्क रेखा को दो बार काटती है कांगो, सॉरी विषुवत रेखा को, सॉरी विषुवत रेखा को दो बार काटती है, विषुवत रेखा को, विषुवत रेखा को दो बार काटती है कांगो, और आ, हम कहेंगे कि मकर रेखा को दो बार काटती है लिम्पोपो। तो लिम्पोपो नदी के बारे में इतना जरूर याद रखना, मकर रेखा को दो बार काटने वाली दक्षिण अफ्रीका की दूसरी महत्वपूर्ण नदी है। पहली सबसे बड़ी नदी ऑरेंज है, उसके बाद लिम्पोपो है, लिम्पोपो है जो दक्षिण अफ्रीका की दूसरी महत्वपूर्ण नदी है। फिर वोल्टा, अगर हम बात करें तो वोल्टा या बोल्टा, बोल्टा नदी गिनी की खाड़ी में गिरती है, वोल्टा झील इसी नदी पर स्थित है। तो अगर हम बात करें तो ये वोल्टा, और यहीं पर आपको वोल्टा झील मिल जाएगी। ये जो वोल्टा नदी है यह वोल्टा झील के कारण चर्चा में रहती है। वैसे नहीं भी याद रखोगे तो चलेगा। यहाँ पर चाड है तो चाड नदी भी याद रखिएगा। यह अफ्रीका की चाड नदी जो चाड झील से निकलती है, ये अंत प्रवाह बनाने वाली इकलौती सबसे बड़ी नदी है विश्व की भी। अंत प्रवाह मतलब अंदर के अंदर ही, कहीं समुद्र में नहीं मिलती है नदी, अंदर ही उत्पन्न होगी और अंदर ही खत्म हो जाएगी। तो चाड नदी अंत प्रवाह बनाने वाली विश्व की सबसे लंबी नदियों में गिनी जाती है और अफ्रीका की सबसे बड़ी नदी जो अंत प्रवाह बनाती है, अंत प्रवाह बनाती है। तो कांगो के बारे में याद रखना, कांगो के बारे में विषुवत रेखा को, लिम्पोपो के बारे में मकर रेखा को, ऑरेंज प्राकृतिक सीमा बनाती है दक्षिण अफ्रीका और नामीबिया के बीच में, नामीबिया के बीच में फिर नील नदी जो विश्व की सबसे लंबी नदी है, कांगो विश्व की दूसरी सबसे ज्यादा मात्रा में पानी लेने वाली नदी है। सेनेगल, सेनेगल और नाइजर गिनी की पहाड़ियों से निकलती हैं और ये गिनी की खाड़ी में बहता है। नाइजर का एक अच्छा पॉइंट ये है कि ना गिनी की पहाड़ी से निकलती है और गिनी की खाड़ी में गिरती है, इसलिए इसे थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न बन सकता है।
तो नदियों में इतनी नदियां तो ही याद रखिएगा, बहुत जरूरी है।
जैसे कि यदि आप में से कोई भी विद्यार्थी लाल लाली सीसेट की प्रिपरेशन की प्लानिंग भी कर रहा है तो 10 अगस्त को हम बैच लॉन्च कर रहे हैं, पहला वाला। दूसरा, यदि आप यूपीएससी सिविल सर्विस में जीएस की तैयारी करना चाहते हैं, ऑप्शनल की तैयारी करना चाहते हैं, ऑनलाइन ऑफलाइन, तो सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म आपके पास है अनअकैडमी। इस समय आपके पास एक्सटेंशन ऑफर चल रहा है। एक्सटेंशन ऑफर का मतलब होता है कि आप लेंगे तो 18 महीने का, लेकिन 22 महीने का सब्सक्रिप्शन मिलेगा। आप लेंगे तो 2 साल और 3 साल का, लेकिन 6 महीने का एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन मिलेगा। आप इसके लिए हमारा रिफर कोड एमके लाइव जरूर याद रखेंगे। यदि आपका चयन होता है तो हम दावा करते हैं कि हम आपको अपनी पूरी फीस लौटा देंगे। आप चयन करिए, आपके सिलेक्शन और चयन में एक रुपए भी नहीं लगेगा, ये आप ऐसा दावा कर सकते हैं। पूरी फीस आपको वापस कर दी जाएगी। सीधे मुखर्जी नगर से लाइव क्लास शुरू होने वाली है, सीसेट की भी और जीएस की भी। अभी जीएस की शुरुआत हो चुकी है, आप अभी भी ज्वाइन कर सकते हैं। 2 से 3 कक्षाएं हुई है। जल्द से जल्द आपके सामने पूरी टीम रहेगी जिसके माध्यम से आप क्लासेस कर सकते हैं। 0% इंटरेस्ट के साथ ईएमआई का ऑप्शन आपके पास है। ऑप्शनल बैच आप ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा पीएसआईआर का बैच आ चुका है, आप इसको भी कंप्लीटली कवर कर सकते हैं। Unacademy ultra combat test 9 जुलाई के दिन होने जा रहा है। 50 सवाल, 60 मिनट और 90% तक की स्कॉलरशिप आपको मिलेगी।